नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the economist में। तो चलिए हमेशा की तरह आज के दिन की भी शुरुआत करते हैं एक कोट से। तो कोट में बात कर रहे हैं there is no substitute for hard work. तो ये थॉमस एडिसन की बात है। तो थॉमस एडिसन काफ़ी इनका नाम है। तो आप जो बल्ब देखते हो, ओके, जिससे जो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है वो ग्लो करता है, तो उसकी इन्वेंशन थॉमस एडिसन ने ही की थी। कहा जाता है कि इनको अंधेरे से काफ़ी डर लगता था, जिसकी वजह से इन्होंने कोई ऐसी रिसर्च करनी चाहिए जिससे रात के वक्त जो है उजाला हो। तो काफ़ी इन्होंने हार्ड वर्क किया। जो आप यो अभी तो काफ़ी रेवोल्यूशन हो चुका है, जो एक बल्ब था उससे अब ट्यूब्स बन चुकी हैं, एलईडी बल्ब्स बन चुके हैं, लेकिन शुरुआत किन्होंने की? शुरुआत थॉमस एडिसन ने की थी। तो तभी आप जब रात को सभी जगह जब आप उजाला देखते हो तो वो इन्हीं की देन है। तो इन्होंने बहुत बड़ा हार्डवर्क किया था। जो आप अभी बल्ब जिस शेप में पहुंचे थे वो इनका हज़ार से भी ऊपर का एक्सपेरिमेंट था। ओके, मतलब इतनी बार वो एक्सपेरिमेंट कर चुके थे और देखो कितनी बार वो फेल हुए हैं। ओके, अगर हज़ार के ऊपर एक्सपेरिमेंट हो चुके थे इसका मतलब कम से कम वो हज़ार हज़ार बार तो फेल हुए होंगे वो, फिर भी वो आगे लगे रहे, करते रहे, करते रहे, एक दिन उनको उनका रिजल्ट मिल गया। तो बिल्कुल सही बात है, कोई सब्सटीट्यूट नहीं है हार्ड वर्क का, मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो आपने तो सिर्फ एग्ज़ाम क्रैक करना है, ओके, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, एक रूटीन बनानी पड़ेगी, आगे बढ़ना पड़ेगा, उसको फॉलो अप करना पड़ेगा, तभी अब अपनी जो गोल है उसके ऊपर आप वहाँ तक पहुँच पाओगे। तो चलिए अभी बात करते हैं एक ओवरव्यू की। तो आज का जो संडे का न्यूज़पेपर था Economic Times का, तो Economic Times की एक मैगजीन आती है, लेकिन मैंने काफ़ी वेट की, काफ़ी देर तक मैंने देखा, लेकिन वो मैगजीन अपलोड ही नहीं हुई। और फिर मैंने डिसाइड किया कि जो टाइम्स ऑफ इंडिया वो न्यूज़पेपर अपलोड हो चुका था आज की डेट का, तो उसके उसमें एडिटोरियल्स भी थे आज के डेट में, और भी जो न्यूज़ करंट में रहती है वो भी सभी न्यूज़ यहाँ पर थी। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि हम संडे को जो जो टाइम्स ऑफ इंडिया का न्यूज़पेपर है हम इसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि जो Economic Times का जो संडे को पेपर आता है, जो मैगजीन आती भी है, उसमें एडिटोरियल्स नहीं होते हैं। ओके, बाकी की जो न्यूज़ होती हैं लेकिन एडिटोरियल्स नहीं होते हैं, और मैगजीन के तौर पर होते हैं, और भी बहुत ज़्यादा कंटेंट जो है उसमें होता है। तो आपका क्या व्यू है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि इस टाइम्स ऑफ इंडिया में एडिटोरियल्स भी हमें मिल जाते हैं डिस्कशन के लिए संडे को, और बाकी की जो न्यूज़ है वो तो जो करंट में रहती है वो तो आएंगी ही साथ में। तो आप क्या चाहते हैं कि Economic Times का ही हम डिस्कस करें या फिर टाइम्स ऑफ इंडिया को डिस्कस करें संडे को? बाकी पूरा हफ्ता तो Economic Times ही चलेगा, ओके, लेकिन संडे को आप क्या चाहते हैं तो उसके बारे में मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, फिर उसी हिसाब से हम कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं एडिटोरियल डिस्कशन से।
तो फ़र्स्ट आर्टिकल में बात कर रहे हैं India is not China so don't copy its industrial policy. तो ऑथर बात कर रहे हैं कि भारत जो है चाइना को कॉपी करना चाह रहा है। अगर बात करें इंडस्ट्रियल पॉलिसी की तो इस मायने में तो क्यों ये क्यों ये बात यहाँ पर ऑथर कह रहे हैं? तो सबसे पहली बात कर रहे हैं कि इस बजट में टू ट्रिलियन रुपीस जो हैं वो आने वाले पाँच सालों में तेरह इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में बांटे जाएँगे थ्रू ए स्कीम, और उस स्कीम का नाम क्या है? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। ओके, तो इससे यहाँ पर कोशिश की जाएगी कि चार से छः परसेंट तक जो प्रोडक्शन है, ठीक है, इसको यहाँ पर बढ़ाया जाए इंडिया में आने वाले समय में, आने वाले पाँच सालों में। तो इसकी शुरुआत पहले ही हो चुकी है। शुरुआत कैसे की है? शुरुआत इन्होंने की है टैरिफ प्रोटेक्शन लगा के। तो पहले ऐसा होता था दस बीस साल पहले कि जब इतना कंपटीशन मार्केट में नहीं होता था तो भारत सरकार क्या करती थी कि अगर बाहर जो फॉरेन कंपनी अगर इंडिया में अपना प्रोडक्ट भेज रही है, ठीक है, तो उसको रोकने के लिए ता जो कि हमारी मार्केट ना बर्बाद हो जाए तो वहाँ पर टैरिफ बढ़ा देती थी, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा देती थी। ओके, ता जिस जिसकी वजह से जो बाहर की फॉरेन मार्केट का कोई गुड बनकर आया भारत में तो वो महँगा हो जाता था और इंडियंस उस महँगी चीज़ को नहीं खरीदते रहे, सस्ती चीज़ खरीदते रहे, सस्ती फिर जो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस निकल के प्रोडक्ट आता था उस वो सस्ता रह जाता था। तो ये चीज़ें गवर्नमेंट करती रही है, तो अभी भी काफ़ी सेक्टर्स में करती है कुछ कुछ सेक्टर्स को बचाने के लिए। और साथ ही साथ इंसेंटिव्स दिए गए सेलफोन्स के लिए, जो सेलफोन मैन्युफैक्चरिंग है भारत में हो तो उसके तहत भी इंसेंटिव बांटे गए हैं। तो कहने का मतलब है कि इंडस्ट्रियल ग्रोथ करनी है, प्रोडक्शन बढ़ानी है। ओके, तो उसके ऊपर सरकार फोकस कर रही है। तो इसके अलावा जो ये अप्रोच अब एक्सटेंड की गई है तो किन किन एरियाज में की गई है, मेडिकल डिवाइसेस के क्षेत्र में भी यहाँ पर ये अप्रोच लगाई जा रही है सरकार के द्वारा, और जो ड्रग्स बनाए जा रहे हैं, जो हमारा फार्मास्यूटिकल सेक्टर है, तो वहाँ पर भी इसी तरह की अप्रोच भारत सरकार लगा रही है कि हमारी फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में भी काफ़ी ग्रोथ ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिले और मेडिकल डिवाइसेस के क्षेत्र में भी ग्रोथ देखने को मिले। तो मुझे कोई दो इंस्ट्रूमेंट, कोई डिवाइसेस बताइए जिनको हम मेडिकल डिवाइसेस कहते हैं, तो उसका आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा और दस सेक्टर्स इसमें इंक्लूड कर दिए गए, जैसे ऑटोमोबाइल का कंपोनेंट्स, ऑटोमोबाइल के कंपोनेंट्स हो गए, टेक्सटाइल हो गया, फूड प्रोसेसिंग हो गया, battery storage, solar photovoltaics, telecom and network product, networking products, और लास्ट में है वाइट गुड्स। तो वाइट गुड्स के बारे में भी मुझे कोई तीन एग्जांपल्स दीजिए कि हम किन प्रोडक्ट्स को वाइट गुड्स की कैटेगरी में काउंट करते हैं। सो, ये जो ये वाले जो मैंने नाम लिए हैं अभी की जो जो सेक्टर्स इंक्लूड हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के तहत, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो नीचे वाले जो तीन चार सेक्टर्स आपको गिवन होंगे उसमें से कौन सा सेक्टर पीएलआई स्कीम के अंतर्गत जो है वो नहीं आता है। ओके, तो ये आपको इसका थोड़ा ओवरव्यू पता होना चाहिए।
इसके अलावा सरकार क्या चाह रही है? सरकार ये चाह रही है कि इन तेरह सेक्टर्स में मैं एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब जो है ना, वो क्रिएट करना चाहती हूँ। ओके मतलब कि पूरी दुनिया में इस यहाँ की बनी हुई चीज़ों को इन तेरह सेक्टर्स से जो भी चीज़ बनेगी उसका अच्छा खासा एक्सपोर्ट हो सके आने वाले समय में। और साथ ही साथ भारत सरकार चाहती है कि जो बाहर की एम हैं और जो भारत की कंपनीज़ हैं वो भी आगे आगे आकर इन्वेस्टमेंट और बढ़ाएँ इन तेरह सेक्टर्स में और प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ को बूम पर लेके जाएँ। तो ये वाली जो अप्रोच है कि विनर्स को पिकअप करना है तो ये ऑलरेडी जो है काम कर चुकी है कुछ इकोनॉमीज में, खासतौर की एशिया की इकोनॉमीज में, और नोटेबली बात कर रहे हैं चाइना की। लेकिन साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि भारत जो है वो चाइना नहीं है। और आगे बात कर रहे हैं कि जो इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन हुई थी भारत में तो 1991 में रिफॉर्म्स आए थे। पीवी नरसिम्हा राव की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने यहाँ पर रिफॉर्म इंट्रोड्यूस किए थे कि भारत की इकोनॉमी को बचाना है, आगे लेकर जाना है। तो बहुत बुरी सिचुएशन थी उस समय तो उस समय भी यहाँ पर इंपोर्ट ड्यूटीज़ को कट किया गया और भी जो कंट्रोल्स थे उनको यहाँ पर रिलीज़ किया गया, ताकि जो कि इकोनॉमी को खोला जाए ग्लोबली आगे बढ़ाने के लिए कि बाहर से भी हम जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट को और बढ़ा, बढ़ावा दें, यहाँ से भी प्रोडक्शन निकल के हमारी बाहर को एक्सपोर्ट जाए। तो एक्सपोर्ट में बूम देखने को मिला सन 2000 में। ओके, और आने वाले समय में 2013 के बाद जब एक्सपोर्ट में स्थिरता आई तो भारत में भी अच्छा खासा यहाँ पर एक्सपोर्ट भारत में भी बढ़ना शुरू हो गया। और इसके बाद काफ़ी कंट्रीज़ ने बोला कि हम फ्री ट्रेड जो है एग्रीमेंट साइन करना चाहते हैं, फ्री ट्रेड एरियाज़ में हम काम करना चाहते हैं, तो भारत ने भी ऐसा किया, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किए अपने जो पार्टनर्स कंट्रीज़ थे उनके साथ। तो लेकिन जब से भारत ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किए थे अपने पार्टनर पार्टनर कंट्रीज़ के साथ, तो तब से ये चीज़ देखने को मिली कि भारत का इम्पोर्ट ज़्यादा बढ़ गया लेकिन एक्सपोर्ट में बूम नहीं आया। ओके, और एक और रीज़न यहाँ पर बताया जा रहा है कि भारत यहाँ पर चाहता था कि जो चाइनीज़ गुड्स हैं उनकी भी रूटिंग जो है उसको लीगली किया जाए, थ्रू एफटीए जो है इनका जो है काम आगे बढ़े, थ्रू एफटीए पार्टनर्स जो है हम इसको आगे बढ़ाएँ। लेकिन इस चीज़ में भी यहाँ पर भारत को निराशा हाथ लगी, जिसके फलस्वरूप भारत ने अभी इंडस्ट्रियल पॉलिसी की ओर रुख किया है, इसके ऊपर अभी फोकस करना शुरू कर दिया है। और आगे बात कर रहे हैं कि जब नेहरू इंदिरा का जो दौर था तो उस समय उन्हों उनकी सरकारों ने जो फोकस किया वो फोकस कर रहे थे सेल्फ रिलायंस के ऊपर कि हमने नेशनल चैंपियंस बनाने हैं। तो तभी उन्होंने काफ़ी फोकस किया था उस समय जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थी, जो सरकारी बड़े बड़े उद्योग थे उनके ऊपर फोकस करना उन्होंने शुरू किया। काफ़ी उनको कैसे बढ़ाएं तो उसके लिए उन्होंने जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी उस हिसाब से स्ट्रिक्ट रखी काफ़ी, और इंपोर्ट के ऊपर भी काफ़ी कंट्रोल रखा कि बाहर का कोई भी कॉम्पिटिटर आके हमें यहाँ पर नुकसान करना ना शुरू कर दे। तो अपने घर में ही अपने चैंपियंस बनाने हमने इस, इसके ऊपर फोकस किया। तो उसी समय पीएसयू जो थे उसके ऊपर भारत सरकार का अच्छा खासा फोकस था।
लेकिन इस कंट्रोल का, इन सब सब चीज़ों करने कर, सब चीज़ें जो भारत सरकार ने उस समय की तो उसका बहुत बड़े भयानक तौर पे फेलियर देखने को मिला आने वाले समय में, क्योंकि जो पी एस यूज़ हैं, अभी ये लॉस में चल रहे हैं। जितने भी सेवेंटी परसेंट से अबव जितने भी पी एस यूज़ भारत सरकार के हैं, भारत सरकार अभी उनको बेचना चाह रही है, क्योंकि अभी अफोर्ड नहीं कर पा रही है भारत सरकार उनको तो उनका प्राइवेटाइज करना चाह उसका प्राइवेटाइजेशन करना चाह रही है। तो भारत सरकार ने इस बजट में भी अनाउंस किया है कि वो डिसइन्वेस्टमेंट करेगी कुछ पी एस यूज़ का इस साल। तो मोदी जी भी यही यही यहाँ पर यही बात कर रहे हैं कि हम आत्मनिर्भर जो हम भारत को बनाना चाहते हैं तो इसका सेंस थोड़ा अलग है। हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सेल्फ सफिशिएंसी के ऊपर फोकस नहीं करना चाह रहे। हम चाह रहे हैं कि भारत की जो इंडस्ट्री है इसको यहाँ पर ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर जो है विकसित किया जाए आने वाले समय में। तो आगे यहाँ पर चाइना की बात कर रहे हैं कि वहाँ पर भी गवर्नमेंट यही काम करती रही है पहले, तो गवर्नमेंट कुछ सेक्टर्स को पिक करती थी, ठीक है, तो जहाँ देखती थी कि इनके पास काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल निकल कर आएगा जॉब के रिगार्डिंग, आने वाले समय में इन सेक्टर्स से एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा, तो फिर उनको आने वाले पाँच सालों के लिए वो सपोर्ट प्रोवाइड करती थी कि इकॉनमीज़ को, उन इकॉनमीज़ को स्केल लेवल पर जो है बढ़ाया जाए। और फिर बाद में जब वो अच्छे तरीके से डेवलप हो जाते थे, एस्टेब्लिश हो जाते थे, फिर उनको इंसेंटिव देना बंद कर देती थी। ओके, जब वो काबिल हो जाते थे कि वो अभी ग्लोबल लेवल पर कंपटीशन देने देने के समर्थ हो चुके हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर काम करती रही है जो चाइना की सरकार है। और यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हम जो यहाँ पर तेरह सेक्टर्स की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर अगर हम चाहते हैं कि सभी को बूम पर लेकर आना है, ग्रो करना है, तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट वहाँ पर करनी ही पड़ेगी आने वाले समय में, आने वाले पाँच सालों में। अगर हम चाहते हैं कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के तहत चार से छः परसेंट की प्रोडक्शन में वृद्धि देखने को मिले हमें। और आगे बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट क्यों क्यों चाहिए चाहिए कि वो विनर्स को पिकअप करे और उनको इंसेंटिव दे और यहाँ पर ये कोशिश करे कि आने वाले समय में उन सेक्टर्स में ग्रोथ बढ़े, जैसे कि अभी भारत सरकार कर रही है। तो क्यों ना भारत सर, क्यों ना कोई भी सरकार ऐसा करे कि उनको मार्केट कंपटीशन के ऊपर ही छोड़ दे कि मार्केट जिस हिसाब से जिस हिसाब से वो कंपटीशन में उतरेंगे, जिस हिसाब से अपना प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे, उसी हिसाब से अगर उनका प्रोडक्ट अगर पॉपुलर हो जाता है तो आसानी से वो बिकना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे पूरे वर्ल्ड में ग्लोबल लेवल पर भी उसकी डिमांड बढ़नी शुरू हो जाएगी। क्यों ना आप ऐसे करो कि मार्केट कंपटीशन के ऊपर छोड़ दो, आप विनर्स को क्यों पिकअप कर रहे हो, क्यों अलग अलग तेरह सेक्टर्स को पिकअप करके उनको आप इंसेंटिव देने की बात कर रहे हो। तो इसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम पर ये किसी को नहीं पता था कि सॉफ्टवेयर, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में ये भारत काफ़ी अच्छा करेगा आने वाले समय में, तो ये हमारी टॉप थ्री एक्सपोर्ट सेक्टर्स बन जाएंगे, तो उसके बारे में किसी को नहीं पता था। ओके, तो अगर आगे बात करेंगे, अगर हम विनर्स को पिकअप करते हैं तो ये घटिया स्ट्रेटजी भी हो सकती है। तो यहाँ पर कुछ एशियन नेबर्स की भी बात कर रहे हैं कि जिन्होंने इन पिकिंग विनर्स वाली अटेम्प्ट्स को यहाँ पर अपनाया था और उसका जो रिज़ल्ट निकला था, वो बहुत ही खतरनाक था, बहुत ही ख़राब निकला। तो यहाँ पर एग्जांपल ली गई है मलेशिया का, यहाँ पर मलेशिया की सरकार ने भी प्रमोशन करना चाहा था प्रोटॉन कार का। ये प्रोटॉन कार भी एक ऑटोमोबाइल कंपनी है मलेशिया की, ओके। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि प्रोटॉन से ये कार चलती है, ये सिंपल कार कंपनी है एक, ओके। तो इसका भी प्रमोशन करना चाहा था तो वहाँ पर भी मलेशिया की सरकार ने काफ़ी पैसे यहाँ पर इस कंपनी को दिए थे। तो इससे जो यहाँ पर कैपिटलिज्म था, कैपिटलिज्म है, उसके ऊपर जो है सरकार यहाँ पर फोकस कर रही है, ओके। ये बात भी यहाँ पर ऑथर बात कर रहे हैं। बिल्कुल इसी की जैसे जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी है जो भारत सरकार की, उसमें ऐसा भी हो सकता है कि जो हमारे रिसोर्सेस हैं, जो इतना पैसा है, दो लाख करोड़ रुपया हम देंगे आने वाले पाँच सालों में, वो मिस एलोकेट भी हो सकते हैं। कहने का मतलब अगर हमने जो बड़े बड़े कैपिटलिस्ट हैं, ओके, तो उनको अगर पैसा प्रोवाइड कर भी दिया, हो सकता उसका सही यूटिलाइज कर भी ना पाए आने वाले समय में, तो उनको वो उत्तेजित करते हैं कैपिटलिज्म को कि हाँ भी आप हमसे पैसा लो और अपने प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ को आप फोकस करो। और आगे प्रश्न उठा रहे हैं कि क्या इंसेंटिव देने से और टैरिफ प्रोटेक्शन करने से तो आने वाले पाँच सालों के बाद क्या इंसेंटिव वगैरह देने बंद कर देने चाहिए? क्या ये ऑटोमेटिकली टैरिफ प्रोटेक्शन जो है बंद कर देगी भारत सरकार? जो ऑटोमेटिकली इंसेंटिव देने जो बंद हो जाएँगे पाँच सालों के बाद? तो एक्सपीरियंस क्या बताता है? तो एक्सपीरियंस ये बताता है कि इंडस्ट्रीज़ जो है ना, वो इन सब चीज़ों को, इंसेंटिव्स को, टैरिफ प्रोटेक्शन को एक तरीके की सपोर्ट के तौर पर जो है लेकर काम करती हैं और उसी हिसाब से वो आगे बढ़ती रहती है और उनको ये सपोर्ट देनी पड़ती है, फॉरएवर देनी पड़ती है। इस हिसाब से सिचुएशन बन जाती है। अगर आप किसी तरीके की रिडक्शन कर देते हो इंसेंटिव में, या फिर टैरिफ प्रोटेक्शन घटा देते हो, ठीक है, कंपटीशन बढ़ा देते हो भारतीय मार्केट में, तो उससे बैंकरप्सी के चांसेस बढ़ सकते हैं इंडस्ट्री के और अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ सकती है। ओके, जैसे इंसेंटिव देने बंद हो गए तो जो प्रोड्यूसर है, ओके, जो कैपिटलिस्ट है, जिसकी कंपनी है, वो देखेगा अभी हाँ भी मेरे पास तो पैसे आने कम हो गए हैं, तो अब इतने बंदे मैं काम पे रख नहीं सकता, काम थोड़ा कम कर दो, फिर वो उतने बंदे जो है काम से निकाल देगा। तो ये चीज़ें भी हो जाएँगी। बहुत सारे सेक्टर्स अभी भारत में ऐसे हैं जो चाह रहे हैं कि हमें भी पीएलआई स्कीम के अंतर्गत लो, हमें भी आप इंसेंटिव्स दो, जो कि बहुत लंबे समय से जो है ओडी करके बैठे हुए हैं कि आप हमें कब यहाँ पर इंक्लूजन दोगे, कब हमें भी आप इंसेंटिव देने शुरू करोगे। तो अभी तो सिर्फ तेरह सेक्टर सेलेक्ट किए हैं भारत सरकार ने। और आगे बात करेंगे, भारत के पास बहुत सारे सोलर एनर्जी प्लान्स भी हैं। भारत सरकार काफ़ी फोकस करके चल रही है कि सोलर एनर्जी के मामले में हम काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी जो है वो जुटा पाए आने वाले समय में। उस हिसाब से प्लांट्स के ऊपर भी काफ़ी सब्सिडीज मिल रही हैं। जो आप अगर सोलर सेल अगर बना रहे हो, ठीक है, उसके ऊपर सब्सिडीज मिल रही हैं। तो इसी के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं कि जो फोटोवोल्टिक जो पैनल्स हैं या फिर बैटरीज हैं, तो उसको यहाँ पर भारत सरकार ने पीएलआई लिस्ट में डाल दिया है कि यहाँ पर जो है इनको इंसेंटिव मिलेगा इन सेक्टर्स को, और यहाँ पर भी जो है वृद्धि देखने को मिले प्रोडक्शन में, खासतौर पे जो फोटोवोल्टिक सेल, सेल्स हैं और पैनल्स हैं। और चीप रेट पे जो है भारत सरकार यहाँ पर चाह रही है कि इंडस्ट्री अवेलेबल करवाए।
और इसी सेक्टर में चाइना जो है दुनिया का सबसे बड़ा प्लेयर है और सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। और उसने ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ ऐसे नहीं की है कि अपनी इकॉनमी का दायरा बढ़ा दिया है कि मैंने प्रोडक्शन करनी है, एक प्रोड्यूसर प्रोडक्शन कर रहा था, मैंने सौ प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर और लाके यहाँ पर खड़े कर दिए, उनको भी बोला ये फोटोवोल्टिक पैनल है, ये बैटरीज हैं और इनकी आप प्रोडक्शन जो है आप करते चलो करते चलो और मार्केट में सप्लाई करते चलो। सिर्फ ऐसा ही नहीं किया, उन्होंने लगातार इम्प्रूवमेंट्स भी की हैं अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, तभी जो है यहाँ तक चाइना पहुँचा है। तो जब तक जो जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कल्चर जो है उसको हम सही नहीं करते हैं तो तब भी हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे। ओके, तो ये भी एक सक्सेस के लिए बहुत बड़ी चीज़ होती है कि हमारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट कितना स्ट्रांग है। तो इसको आप सिर्फ और सिर्फ पैसे का इंसेंटिव देकर आप सही नहीं कर सकते, इसके लिए चाहिए टैलेंट, इसके चाहिए इसके लिए चाहिए अच्छी रिसर्च। ओके, तो अगर अच्छी रिसर्च चाहिए तो आपको अच्छी एजुकेशन देनी है। तो इसलिए भारत सरकार अटल इनोवेशन मिशन के तहत काफ़ी प्रोग्राम चला रही है, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम चला रही है जिससे कि भारत सरकार चाहती है कि बच्चों का साइंटिफिक टेम्पर बढ़े और अच्छी रिसर्च के ओर और जो है वो आगे बढ़े। और इस समय भारत को अच्छे Economisst की भी बहुत ज़रूरत है, ताकि जो कि वो भारत का आने वाला फ्यूचर जो है वो तय कर सकें कि किस हिसाब से भारत आगे ग्रो करे। और आगे बात कर रहे हैं कि भारत में छोटे खेतों की तादाद बहुत ज़्यादा है और जो छोटे फार्मर्स हैं वो जो कॉरपोरेट फार्मिंग है उसको अलाउ भी नहीं करते हैं वो। और इसके अलावा अगर हम आने वाले समय में चाहते हैं कि बड़े स्केल पर, ग्लोबल स्केल पर जो है फूड प्रोसेसिंग को आगे बढ़ाया जाए और जो क्वालिटी सप्लाई है, ठीक है, उसको अश्योर किया जाए, तो उसके लिए हमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का रास्ता जो है वो अपनाना पड़ेगा आने वाले समय में। और इसी के चलते जो प्राइम मिनिस्टर ने जो नया लॉ बनाया है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के ऊपर, तो उसका जो है विरोध हो रहा है। तो बहुत सारे फार्मर्स जो है काफ़ी लंबे समय से जो है बड़े जोर शोर से जो है विरोध कर रहे हैं कि फार्मर्स की आपका जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का जो लॉ है, तीनों लॉस हैं वो हमारी फार्मिंग को सही नहीं रखेंगे आने वाले समय में। इसके अलावा ये सब चीज़ें जो भी भारत में हो रही हैं, इससे जो इन्वेस्टर्स हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, वो भी डरेगा, वो क्यों कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में आकर जो है इन्वेस्ट करेगा आने वाले समय में और कॉरपोरेट फार्मिंग को यहाँ पर बढ़ावा देगा। और आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं कि भारत किसी समय टेक्सटाइल एक्सपोर्टर में काफ़ी अच्छा यहाँ पर परफॉर्म कर रहा था कि जैसे हम अभी भी काफ़ी बड़े पैमाने पर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करते हैं, तो वो तभी कर पाते हैं कि हमारे यहाँ पर अच्छा खासा कॉटन का प्रोडक्शन निकल कर आता है, बहुत ही बड़े पैमाने पर यहाँ पर प्रोडक्शन होती है कॉटन की। लेकिन भारत में कोई भी इंडस्ट्रीज ऐसा नहीं है जो यहाँ पर बड़े तौर पर फैक्ट्री लगाना चाहे और अच्छे से जो है टेक्सटाइल का जो है और एक्सपोर्ट बढ़ा सके आने वाले समय में। कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट ऐसा नहीं चाहता। तो ये सब चीज़ें जो है बांग्लादेश और कंबोडिया में होना शुरू हो चुकी हैं। तो वहाँ पर बीस हज़ार बीस हज़ार वर्कर्स की फैक्ट्रीज ऑलरेडी वो इंस्टॉल कर चुके हैं और अच्छे खासा जो है पूरे फॉरेन कंट्रीज में अपना टेक्सटाइल जो है उसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो उसका क्या रीज़न बता रहे हैं कि भारत के इंडस्ट्रियलिस्ट क्यों नहीं यहाँ पर चाहते हैं कि कॉटन के रिगार्डिंग कोई इंडस्ट्री लगाई जाए, टेक्सटाइल का प्रोडक्शन और बढ़ाया जाए। तो सबसे पहला जो रीज़न है वो है कि जो लेबर लॉस, भारत में जो लेबर लॉज हैं वो बहुत ही यहाँ पर कठोर हैं, कष्टदायक हैं और जो अभी के जो रिफॉर्म्स भारत सरकार लेकर आई थी लेबर रिफॉर्म्स के बारे में, वो भी काफ़ी वीक है। और आगे बात कर रहे हैं चाइना की। चाइना एक ऑटोक्रेसी, एक तानाशाह है। अगर उसके खिलाफ कोई प्रोटेस्ट होता है तो वो उनको क्रश कर देते हैं। तो ये इतिहास रहा है चाइना का पिछले काफ़ी लंबे समय से। तो अगर मोदी जी की बात करें तो उनको भी यहाँ पर इसी तरीके से अक्यूज़ किया जाता है कि वो भी तानाशाह हैं, उनकी भी टेंडेंसीज ऐसे हैं। तो अगर वो पीछे हट जाते हैं, जो भी रिफॉर्म लेकर आए हैं लैंड एक्विजिशन के रिगार्डिंग या फिर जो अभी जो फार्म लॉज के रिगार्डिंग जो रिफॉर्म लेकर आए कि यहाँ पर अच्छी खासी तरीके से और जो है फार्मिंग एक्टिविटीज़ में जो है बढ़ावा देखने को मिले, तो तभी जो है उनको यहाँ पर देखा जाता है कि वो एंटी फार्मर है और कहा जाता है कि वो प्रो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। ओके, तो आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो भारत में जो लैंड प्राइसेस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। ओके, जो अगर कंपैरिजन करें जो बाहर के जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पर सर्विस सेक्टर में काफ़ी बूम आया हुआ है, तो वहाँ पर लैंड प्राइसेस जो है वो इतने हाई नहीं है, वो इतने फिजिबल रेट में है कि आप वहाँ पर कोई इंडस्ट्री लगा सकते हो, वहाँ पर कोई अच्छा सर्विस सेक्टर का यूनिट आप वहाँ पर जो है सेटअप कर सकते हो और अच्छा सा जो है एक प्रोसेस जो है आप शुरू कर सकते हो। तो भारत में तो सबसे पहली बात ही यहाँ पर आ जाती है कि अगर अगर कोई बंदा सर्विस सेक्टर में किसी तरीके की सर्विस देना चाहता है, फॉर एग्जांपल अगर रेस्टोरेंट खोलना चाहता है, कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूट खोलना चाहता है, तो सबसे पहली बात निकल कर आ जाती है जो हाई लैंड प्राइसेस। ओके, जितना कमाया होता है उतना सारा पैसा तो ज़मीन खरीदने में ही लग, लग जाता है उसका। तो सबसे पहला रीज़न तो ये है। ओके, दूसरा बात कर रहे हैं लेबर का। हमारे यहाँ पर जो लेबर है उसकी यहाँ पर जो अवेलेबिलिटी है वो भी काफ़ी टफ होती है, डिफ़िकल्टी होती है इसमें। और दू, दूसरी बात आती है जो स्किल्ड लेबर, वो तो बहुत ही कम यहाँ पर रेयर जो है जो उनको डेवलप किया जाता है धीरे धीरे। तो फिर बात आती है सीजनल लेबर्स की। ओके, इसके बाद बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी की। इलेक्ट्रिसिटी में क्या करती है भारत सरकार, जो इंडस्ट्रियल टैरिफ होते हैं, मतलब जो बिजली किसी इंडस्ट्री को देनी है वहाँ पर टैरिफ बढ़ा देती है और उसी से पैसा बचाकर कोशिश करती है कि जो फार्म इलेक्ट्रिसिटी है उसको मैं सब्सिडाइज कर दूं और उसको मुफ्त बांटा जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में। तो ये चीज़ हो जाती है जिसकी वजह से इंडस्ट्रीज जो है, इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो पीछे हटना शुरू हो जाते हैं कि हम इंडस्ट्री नहीं लगाएंगे, क्योंकि कोई फ़ायदा उनको आगे नज़र नहीं आता है। बिजली उनको महंगी मिलती है, उनको ज़मीन महंगी मिलती है, लेबर महंगी मिलती है। ओके, इसके बाद जो फ्राइट रेट्स हैं, ओके, तो यहाँ पर भी जो है उनको काफ़ी खर्चा करना पड़ता है। जैसे मालगाड़ी में एक एक सामान एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच रहा है तो वहाँ पर पैसा ज़्यादा वसूला जाता है भारत सरकार की ओर से। तो इससे भी क्या होता है कि जो पैसेंजर ट्रैफिक है उसको सब्सिडाइज करना है, तो इसलिए जो पैसा यहाँ से आएगा उसको पैसेंजर ट्रैफिक की ओर ट्रांसफ़र कर देना। तो ये सब चीज़ें के चलते जो है भारत में भी जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो जिस पैमाने पर फैक्ट्रीज लगा सकते हैं वो नहीं लगा रहे हैं।
और आगे बात करें जो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम निकल कर आती है हर एक केस में, वो है पॉलिटिकल कंपटीशन जो पार्टीज़ में रहता है, जो सत्ता में है, जो अपोजिशन है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ होती है वोट बैंक, उसके हिसाब से काम करना है। दूसरी यहाँ पर अगर इसी तरीके की अगर डेमोक्रेटिक कंसिडरेशन करके चलेंगे तो जो ईस्ट एशियन टाइगर्स हैं, जैसे बांग्लादेश, कंबोडिया है, तो उनकी जो फास्ट ग्रोथ जो अभी बढ़ती जा रही है उन, उनको हम कम्पीट नहीं कर पाएँगे। और इसके अलावा आगे बात करें जो जितने भी पोटेंशियल इन्वेस्टर्स हैं, जो पीएलआई स्कीम है उसके तहत जो इन्वेस्टर्स हैं, जो इन कंपनीज में इन्वेस्ट भी कर रहे हैं, तो वो भी चाइनीज़ हैं। इसके अलावा जो भारत का बॉर्डर डिस्प्यूट भी जो यहाँ पर निकल कर आ रहा है, तो उसके चलते भारत ने काफ़ी इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा दिए हैं चाइनीज़ जो कंपनीज है उसके ऊपर। बहुत सारी चाइनीज़ ऐप्स जैसी हैं, ऐसी हैं जिनको बैन कर दिया गया, जो स्मार्टफोन से यहाँ पर ऑपरेट की जाती हैं। इसके अलावा जो इम्पोर्ट हम करते हैं चाइना से, उसको डिले कर दिया गया है कि अभी हम सिक्योरिटी इंस्पेक्शन के ऊपर काम कर रहे हैं, तो इसके चलते इसको डिले करके रखा हुआ है। और इसके अलावा जो बॉर्डर क्लैशेज होते हैं तो उसके तहत और फर्दर सैंक्शन यहाँ पर लगने के यहाँ पर चांसेस रहते हैं कि और लग जाएँगे आने वाले समय में। तो इससे जो चाइना से इन्वेस्टमेंट आ रही है वो भी डिस्करेज होगी। तो हमें यहाँ पर फोकस करके चलना है कि जो इन्वेस्टमेंट है उसमें यहाँ पर किसी तरीके का जो है रुकावट ना हो, खासतौर पे जो पीएलआई सेक्टर है वहाँ पर अच्छा खासा कैपिटल हमें चाहिए। इसके अलावा सेलफोन्स की यहाँ पर बात करें तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर 16 एमएनसीज ऐसे हैं जिनको अट्रैक्ट अभी तक गवर्नमेंट कर पाई है, जैसे सैमसंग है, एप्पल, फॉक्सकॉन, ये एग्जाम्पल के तौर पर नाम बताए जा रहे हैं। जो सेलफोन प्रोडक्शन है और इसकी जो एक्सपोर्ट है तो इसमें यहाँ पर जो है बूम आया है। इसके अलावा जो इसके कंपोनेंट इंपोर्ट्स हैं तो उसमें भी काफ़ी वृद्धि देखने को मिली है। वैल्यू एडिशन जो है वो भी यहाँ पर आने वाले समय में और बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा गवर्नमेंट यहाँ पर विक्ट्री क्लेम कर रही है, लेकिन लेकिन रास्ता अभी जो है अभी बहुत लंबा है। और आखिर में ऑथर बात कर रहे हैं कि कुछ पीएलआई सेक्टर्स ऐसे हो सकते हैं जो सक्सीड कर जाएँ, लेकिन ज़्यादातर जो है रिस्क के तहत ही काम करेंगे और रिस्क फेलियर हो सकता है। और लास्ट में ये बात कर रहे हैं कि अगर हम चाइना को कॉपी कर रहे हैं तो वो बहुत डिफिकल्ट होगा। अगर भारत जैसी डेमोक्रेसी की बात करें तो डेमोक्रेसी में चाइना को कॉपी करना जो है बहुत टफ हो जाएगा। जो नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर बात कर रहे हैं message from the mountains loud and clear but is anyone listening. जो रिसेंटली अभी उत्तराखंड में देखने को मिला कि भारी तबाही हुई, जो पावर प्रोजेक्ट्स थे वो भी तबाह हो गए, काफ़ी लोग मिसिंग हो गए, काफ़ी लोगों की डेथ हो गई। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं ऑथर कि काफ़ी जो है लाउड मैसेज आ रहा है, क्या हम यहाँ पर सुन पा रहे हैं, तो उसी के बारे में चर्चा है। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। स्टार्टिंग में बात कर रहे हैं कि जो सिद्धांत होता है किसी भी कॉज एंड इफेक्ट का, वो सबसे जो बड़ी बात निकल कर आती है वहाँ पर ये बात है कि action for every action there is an reaction, मतलब जिस तरीके का काम हम करेंगे उसी तरीके का रिएक्शन हमें मिलना ही मिलना है। तो कोरोना वायरस के केसेस में भी ऐसा ही था, जिस हिसाब से हमने छेड़छाड़ की उस हिसाब से कुदरत ने हमारे साथ छेड़छाड़ की, हमें मतलब तंग किया।
तो ये यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जैसे अभी फ्लैश फ्लड देखने को मिले गढ़वाल हिमालय में उत्तराखंड के, तो यहाँ पर जो सिचुएशन थी ये भी यही सिचुएशन थी, एक्शन और रिएक्शन का ही संदर्भ यहाँ पर लगाया गया है। तो मुझे आप यहाँ पर बताइए कि टोटल कितने तरह के हिमालयस होते हैं। तो यहाँ पर एक गढ़वाल हिमालयस की बात कर रहे हैं, तो इसके अलावा भी बहुत तरह के हिमालयस होते हैं, तो इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसके अलावा बात कर रहे हैं कि क्यों ये सब चीज़ें हुई, तो ऋषि गंगा और धौली गंगा रिवर्स, ये दो रिवर्स ऐसी थी जहाँ पर पानी काफ़ी भर गया। ये, ये दोनों ही जब इकट्ठा मिलती हैं तो ये अलकनंदा फॉर्म करती हैं। ओके, जो अलकनंदा है उसको हम गंगा की ट्रिब्यूटरी कहते हैं। तो इसी में जब पानी की बढ़ोतरी हुई तो जिसकी वजह से जो हाइड्रो, दो हाइड्रो पावर प्लांट्स थे वो तबाह हो गए और 200 से ज़्यादा जो लोग थे वो मिसिंग है अभी, और काफ़ी लोग जो है उनकी डेथ हो चुकी है। तो ये सिर्फ कोई ऐसा अकेला ऐसा इवेंट नहीं है, ये रिएक्शन है जो हमने सीरीज ऑफ एक्शन जो ऑलरेडी हम कर चुके हैं इस सिस्टमेटिकली एक्टिव और जियोलॉजिकल सेंसिटिव हिमालयन रेंजेस में। तो बहुत सारे जो है अर्थक्वेक की एक्टिविटीज़ जो है इन रेंजेस में देखने को मिलती है। ओके, सबसे ज़्यादा यहीं पर ये जो एक्टिविटीज़ पाई जाती हैं। जियोलॉजिकली भी बहुत सेंसिटिव है हिमालयन रेंजेस, तो वहाँ पर अगर आप कोई बिग टिकट प्रोजेक्ट, कोई बड़ा प्रोजेक्ट आप वहाँ पर उसकी क्लियरेंस दे रहे हो बिना किसी एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट के, तो ये भी एक रीज़न है। तो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट का काम यही होता है कि अगर कोई नया प्रोजेक्ट शुरू होना है तो सबसे पहले वो उस प्रोजेक्ट के आसपास का एरिया और क्या उसका असेस, क्या उसका इम्पैक्ट हो सकता है आने वाले समय में, इसकी पूरी स्टडी करता है। उसकी पूरी स्टडी करने के बाद ही अप्रूवल मिलती है कि हाँ भी आप वहाँ पर जाके इस प्रोजेक्ट को आप शुरू कर सकते हो। तो ये चीज़ की नहीं जाती, पहली बात होगी। दूसरा डिफॉरेस्टेशन, मतलब जो जंगल लगे हुए हैं पहाड़ों में उसको भी मतलब बहुत बड़े पैमाने पर काटा जाता है। दूसरा जो स्लोप्स बनाई जाती हैं पहाड़ों में, ठीक है, तो उनको भी जो है अच्छे तरीके से उनको स्टेबलाइजेशन मेजर्स के तहत बनाया नहीं जाता है, तो लैंडस्लाइड होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। खासतौर पर जब बारिश आती है तो लैंडस्लाइड्स के चांसेस होते ही होते हैं, क्योंकि जब ये रिटेनिंग वॉल बनाई जाती है स्लोप्स के तहत, उसमें किसी न किसी तरीके की जब कमजोरी पाई जाती है, जब से वो, जब वो टूट जाती है, जब भारी बारिश आती है, जब जो जन सैलाब होता है उस समय। इसके अलावा जो यहाँ पर वेस्ट निकल कर आता है उसका अच्छे से डिस्पोजल भी नहीं कर पाते। तो इस तरीके से यहाँ पर लिस्ट बहुत लंबी है। और आगे बात करें कि इसमें यहाँ पर कोई सरप्राइज की बात नहीं कि हिमालयन जो हिमालय रेंजेस है वो हमें मैसेज भेज रहे हैं, और जो मैसेज हमें भेज रहे हैं वो बिल्कुल शार्प और क्लियर है कि अगर आप निरंकुश डेवलपमेंट करते जाओगे बिना सोचे समझे तो डैमेज होगा ही होगा। ओके, तो ये एक मैसेज है जो समय के हिसाब से बार बार रिपीट होता रहता है उत्तराखंड की हिल्स में। तो इस चीज़ को यहाँ पर समझना होगा, तो उस हिसाब से हमें काम करना होगा। तो जहाँ पर हिमालयन स्टेट है उत्तराखंड, तो वहाँ पर उसको हम देवभूमि के नाम पर जानते हैं, जिसको हम लैंड ऑफ गॉड्स बोलते हैं। तो अब उसको इस नाम से कम जाना जाता है, अनफॉर्चुनेटली इसको जाना जाता है यहाँ पर होने वाले नेचुरल डिजास्टर्स के बतौर कि यहाँ पर नेचुरल डिजास्टर्स काफ़ी हो चुके हैं और इसकी नेचुरल ब्यूटी से इसको नहीं पहचाना जा रहा है। तो ये चीज़ अभी माइंड सेटअप जो है लोगों का बनना शुरू हो गया कि यहाँ पर उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जहाँ पर नेचुरल डिजास्टर्स आते रहते हैं। तो यहाँ पर ये पहला, पहली बार नहीं हुआ है। सन 2013 की बात है, तब भी यहाँ पर बहुत भयानक जो था जनसैलाब आया था। तो उस समय केदारनाथ के एरिया में ये सब चीज़ें हुई थी, बहुत बड़े पैमाने पर इसने तबाही मचाई थी। और इसके अलावा भी बहुत ही छोटे बड़े इवेंट्स जो है ना हर साल नेचुरल डिजास्टर जो है होते रहते हैं उत्तराखंड में। और जिससे अभी तक जो है छः हज़ार से ज़्यादा लोग जो है अभी तक मारे जा चुके हैं पिछले दो डिकेट्स में, जब से उत्तराखंड जो है वो अपनी होंद में आया, मतलब जब से उत्तराखंड स्टेट बना है। तो सन 2000 में उत्तराखंड बना था, उस समय इसका नाम उत्तरांचल था, बाद में इसका नाम बदल के उत्तराखंड किया गया था। और यहाँ पर कुछ तय महीने हैं जहाँ पर जो है डिज़ास्टर मंथ जिनको बोला जा रहा है कि डिज़ास्टर किसी ना किसी तरीके का आता ही आता है। तो फरवरी से लेके मई तक जो है फॉरेस्ट फायर, मतलब उस समय आग आगजनी के काफ़ी केसेस देखने को मिलते हैं। और जब मानसून महीने निकल कर आते हैं जून से लेकर टिल सितंबर अक्टूबर तक, तो उस समय भारी बारिश होती है और जिसकी वजह से फ्लैश फ्लड्स आ जाते हैं और लैंडस्लाइड्स के इवेंट इवेंट जो है काफ़ी हो काफ़ी बढ़ने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार रास्ते भी बंद हो जाते हैं। तो फ्लैश फ्लड का मतलब होता है कि पानी पहाड़ी की किसी चोटी पर एक जगह खड़ा होता जा रहा है, होता जा रहा है, तो कोई चट्टान जो है या अर्थक्वेक की वजह से या फिर किसी डेवलपमेंट एक्टिविटी की वजह से चट्टान जो है वो थोड़ी सी इधर उधर हुई है, वो जो पानी जब इकट्ठा था वो फ्लैश मतलब एज ए फ्लैश जो है काफ़ी आगे बढ़ा। तो इसको इस तरीके से जो फ्लड आता है हम उसको फ्लैश फ्लड बोलते हैं। तो इसका एक रीज़न ये भी बोला जाता है कि जो पहाड़ियों की जो चोटियाँ होती हैं वहाँ पर बर्फ़ का जो यहाँ पर पानी पिघल के जो आता है वो इकट्ठा होता रहता है। और जब भी कोई सेडिमेंट, कोई एक्टिविटी किसी तरीके का भी यहाँ पर किसी तरीके के भी सिस्मिक एक्टिविटी होती है तो उससे किसी ना किसी तरीके का फ्लड जो है वो आ ही जाता है आने वाले समय में। और आगे बात कर रहे हैं कि जो उत्तराखंड की गवर्नमेंट है वो अभी भी यहाँ पर चाह रही है कि हम जो है जो बिग प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पर बात क्या कही जा रही है, बात ये कही जा रही है कि डेवलपमेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है हिल्स में, ओके। और बात कर रहे हैं कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की, तो उनको हम आने वाले समय में और बढ़ाएंगे। यहाँ पर उत्तराखंड जो उत्तराखंड सरकार है, स्टेट राज्य है, यहाँ पर 75 जो है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स करंटली जो है अभी ऑपरेट कर रहे हैं, मतलब काम कर रहे हैं। और जो सरकार है वो चाह रही है इसका नंबर जो है वन सेवेंटी सेवेंटी वन तक पहुंचाया जाए, ताकि जो कि आने वाले समय में हम सत्रह हज़ार मेगावाट का जो पावर है उसको जनरेट कर पाएँ। और इसका क्या मतलब निकलेगा, इसका ये मतलब निकल कर आएगा कि जो भी यहाँ पर रिवर, जितनी भी रिवर्स होंगी और जितने भी उन रिवर की स्ट्रीम्स निकल कर आएंगी हिल्स में, पहाड़ियों में से, तो उनको यहाँ पर कोशिश की जाएगी, उनको बंद किया जाएगा, उनका जो नेचुरल फ्लो है उसको यहाँ पर रोकने की कोशिश की जाएगी। और एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई थी जब केदारनाथ ट्रेजेडी हुई थी, तो उस समय सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी और उस कमेटी ने यहाँ पर पॉइंट आउट किया था कि जो डैम्स बनाए जाते हैं, वो एक बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं जो ऐसी डिज़ास्टर जो आते हैं फ्लैश फ्लड के जैसे, या फिर और भी अगर किसी तरीके की फ्लड आते हैं तो डैम्स का बहुत बड़ा रोल इसमें रहता है। तो उन्होंने ये चीज़ रिकमेंड की थी कि कोई भी जो है ना हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो उसको नहीं बनाया जाएगा, खासतौर पर जो पैराग्लेशियल रीजन है उस स्टेट के, उत्तराखंड राज्य के। पैराग्लेशियल मतलब कि जो जहाँ पर ग्लेशियर का पानी पिघल कर इकट्ठा होता, होना शुरू हो जाता है आगे वाले पासे, आगे वाले एरिया में जाकर तो उस एरिया में जहाँ पर इस तरह की एक्टिविटीज़ ज़्यादा होनी शुरू हो गई तो वहाँ पर आप हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है उसको आप नहीं बनाएँ। और इसी के चलते बहुत सारे जो है तादाद में P I Ls so P I L का मतलब होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन ओके तो ये पी I L बहुत सारे लोगों से, लोगों के द्वारा फ़ाइल की जा चुकी है उत्तराखंड हाई कोर्ट में कि अभी भी बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो उत्तराखंड में चल रहे हैं, जैसे चार धाम हाईवे का प्रोजेक्ट चल रहा है। इसके अलावा एक हाइड्रो पावर प्लांट का प्रोजेक्ट है। वो ये बात कर रहे हैं कि ये जो नॉर्म्स हैं एनवायरमेंटल नॉर्म्स उनको एक साइड पे रख के ऐसे प्रोजेक्ट जो है इनका काम अभी जो है प्रोग्रेस की ओर आगे बढ़ रहा है। तो इनको रोका जाए, इनका कोई सोल्यूशन ढूंढा जाए तो इसी के तहत बहुत सारे जो पी I else है वो डाले गए हैं। तो पी I L मतलब कि कोई भी अगर आप इंसिडेंट देखते हो कि जहाँ पर आपको लग रहा है कि न्याय नहीं हो रहा है किसी चीज़ का तो उस समय आप जो है खुद किसी वकील को हायर करके पीआईएल जो है डाल सकते हो उस केस में। उस केस की दोबारा भी सुनवाई हो सकती है, बेशक वो केस बंद हो गया हो। तो अगर आपने जॉली एलएलबी मूवी देखी है, जो फ़र्स्ट पार्ट था तो वहाँ पर सारी की सारी कहानी है वो पीआईएल से ही शुरू होती है। तो थोड़ा सा आप हिंट वहाँ से भी ले सकते हो। और आगे बात करें कि सन 2018 में एक पीआईएल की सुनवाई करते हुए ही यहाँ पर बात की थी कि जो मक है, जो वेस्ट मटेरियल है, जो पत्थर टूट के जब इकट्ठे हो गए गिरते हैं तो बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे चल रहे हैं अलकनंदा और भागीरथी रिवर के आसपास कि जहाँ पर रिवर के आसपास जो है मक को फैला दिया गया, जिससे उनका जो रूट है, जो इनका कोर्स है, वो बदल बदल चुका है नदियों का। ओके तो इसके ऊपर जो है प्रभाव पड़ रहा है। तो इसी के चलते जो हाई कोर्ट थी, उन्होंने यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के ऊपर स्टे लगा दिया और तब तक के लिए यहाँ पर ऐसे हाइड्रो पावर प्लांट्स के ऊपर स्टे लगाया जब तक कि जो ये मक डिस्पोजल की एक्टिविटीज़ है, ये वाली जितनी भी साइट्स हैं, इनको आइडेंटिफाई ना कर लिया जाए। और उसी साल के बाद जो है, उसी साल के अंत में सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पर कंस्ट्रक्शन करना अलाउ भी कर दिया। ये भी कह दिया कि जो मक डिस्पोजल साइट्स हैं, ठीक है, वो भी यहाँ पर उनकी भी होंद रहती रहती है, उनका जो काम है वो करते रहेंगी। लेकिन वर्क तो रिज्यूम हो गया प्लांट्स में, लेकिन नॉर्म्स को कुछ समय बाद जो है साइडलाइन कर दिया गया।
जिन भी नॉर्म्स के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर आदेश दिए थे कि आप इस हिसाब से काम करेंगे। तो नॉर्म्स क्या कहते हैं कि जहाँ तो आप जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस है उनको आप बाईपास कर दो, या फिर किसी रुकावट के लिए आप तैयार रहो और उस हिसाब से आप जो है काम करना होगा। तो यहाँ पर ओपिनियन जो निकल कर आ रहा है, जो अलग अलग जियोलॉजिस्ट हैं, जो साइंटिस्ट है, वो ये कह रहे हैं कि जो आप, अब अगर आप हमारी बात मानोगे नहीं, तब तब तक आप जो है वेट करते रहते हो जब तक कोई किसी तरीके का डिजास्टर ना हो जाए। तो उनकी जब सजेशन होती है, उनको टाइमली अगर हम मान लेते मान लेते हैं, मानकर अगर एक्ट करते हैं उस हिसाब से, तो काफ़ी चीज़ें जो है, काफ़ी जानें बचाई जा सकती हैं। तो लोगों के अंदर ये भी डर अभी बनना शुरू हो गया है कि अभी जो है बिना मतलब बिना किसी उनकी सुनवाई के जो है काम चले जा रहा है, चले जा रहा है, तो उनका जो खामियाजा है ना, वो अंतिम रूप में जो आसपास के लोग हैं उनको भुगतना पड़ता है। तो वही जो लोग हैं जिनकी अभी अभी भी भारी तबाही से अभी जो है मृत्यु हुई है, जो लोग यहाँ पर मिसिंग हो गए हैं, तो डर तो उनको है सबसे ज़्यादा। तो इसी के रिगार्डिंग 2019 की गर्मियों में जो ऋषि गंगा वैली है, तो वहाँ के काफ़ी विलेजर्स इकट्ठे हुए। ये ऋषि गंगा वैली वहाँ पर है जहाँ पर संडे को फ्लैश फ्लड्स आए थे। तो वहाँ के लोग इकट्ठे हुए, तो इकट्ठे होकर उन्होंने हाई कोर्ट में अप्रोच किया, वहाँ पर कंप्लेन की कि जो इस यहाँ पर इस वैली में जो प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, तो जो जितने भी तरह की ब्लास्टिंग एक्टिविटीज़ वहाँ पर हो रही हैं, उसके तहत जो उनके जो जंगली जानवर हैं, सॉरी, जो जंगल में जंगली जानवर रह रहे हैं, उनके अंदर डर का भाव पैदा हो रहा है जब भी वो ब्लास्ट की एक्टिविटी सुनते हैं। तो जिसके तहत वो क्या करते हैं कि वो ऐसा एरिया ढूंढते हैं जहाँ पर उनको सिक्योरिटी फील हो, तो वो हमारे गाँव की ओर बढ़ते आ रहे हैं, तो उनसे हमको अब खतरा होना खतरा होना जो है शुरू हो गया है। और आगे बात करें कि जिस एरिया की ये बात कर रहे हैं, ये अपर हिमालयस में पड़ता है और ये लाई करता है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व में। तो याद रखिएगा, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड में पड़ती है, इंपॉर्टेंट है। अभी इस तरीके से अगर हम न्यूज़ को एनालिसिस करते हैं तो काफ़ी सारे जो पॉइंट हैं वो निकल कर आ जाते हैं और उसी के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसके बारे में अब आपको क्लैरिटी रहेगी अगर आप अच्छे से आर्टिकल सुन रहे हैं तो। तो ये बिल्कुल एक स्टोरी की तरह है, जो अगर स्टोरी अगर आप अपने माइंड, आपके माइंड में बैठ जाती है तो वो कभी भूलेगी नहीं। तो ये स्पेशली सेंसिटिव माना जाता है इस एरिया को जियोलॉजिकल एक्टिविटी के तहत, और जो ब्लास्टिंग यहाँ पर होती है तो उसके नतीजे अभी निकल कर सामने आई गए हैं। और जिस तरीके के फ्लैश फ्लड अभी ऋषि गंगा में देखने को मिले हैं और जो डर का भाव था विलेजर्स में, वो अभी कंफर्म हो चुका है कि वो बिल्कुल सही थे अपनी जगह। और आगे बात कर रहे हैं कि उत्तराखंड में जो आखिर जो पोल्स हुए थे लास्ट वाले, तो वहाँ पर एक पॉलिटिकल स्लोगन काफ़ी यहाँ पर घूमा था उत्तराखंड में, जिसमें यहाँ पर बात कर रहे थे कि पहाड़ का पानी और पहाड़ की जवानी पहाड़ के काम आए। तो ये इम्प्लीकेशन जो था हिमालयन रिवर्स के और था कि हम वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स लगाएँगे ताकि जो कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ पैदा कर सकें। जो हमारा यूथ है वो बाहर जो जॉब ढूँढने के लिए जाता है, माइग्रेट करता है, वो माइग्रेट ना करे, यहीं पर जॉब करे। लेकिन जो अभी का रिसेंट डिजास्टर देखने को मिला है, तो अभी ये स्लोगन बदल चुका है। तो अभी यहाँ बात यहाँ पर बात कर रहे हैं what use is the pani if it is the it is drowning the जवानी, मतलब इस पानी की क्या ज़रूरत है जो जवानी को डुबा रहा है।
और अभी आखिर में बात कर रहे हैं सोल्यूशंस की तो सोल्यूशन क्या दे रहे हैं? बात कर रहे हैं कि हमें अब ज़रूरत है कि एक अल्टरनेटिव प्लान्स की ओर हम आगे बढ़ें, ता जो कि अच्छे से सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, डेवलपमेंट भी हो लेकिन सस्टेनेबल तरीके से। तो जो माइक्रो माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी कैपेसिटी वन मेगावाट से टू मेगावाट की है, उनको आप जो है इंस्टॉल करो, वो पावर जनरेट करेंगे, लेकिन वहाँ पर किसी भी रिवर को, रिवर के फ्लो को वो रोकेंगे भी नहीं। ओके, तो हाइडल प्रोजेक्ट्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो लोकल कम्युनिटीज़ को ट्रेन करो कि वो अपने अपने हाइडल प्रोजेक्ट्स जहाँ पर भी कोई जलधारा उनको बहती नज़र आती है तो वहाँ पर सेटअप करें, किस तरीके से लगाना है तो उनको उसके रिगार्डिंग आप बताइए। तो इससे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी जनरेट होंगी यूथ के लिए और जो है पावर जनरेशन का आप जब काम बात कर रहे हो वो भी होगी। बेशक उसकी क्वांटिटी, पावर जनरेशन की कैपेसिटी बहुत कम होगी, लेकिन पावर जनरेट होगी, जितनी ज़रूरत होगी उस हिसाब से जो है काम चलता रहेगा। और आगे यहाँ पर बात करें घराट और वाटर मिल्स, उनको भी जो है यहाँ पर यूज़ किया गया उत्तराखंड में काफ़ी सदियों से। तो ये क्यों किया जाता है? ये खास तौर पे जैसे कोई आटा चक्की काम करती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से ये भी ग्राइंडिंग का काम करते हैं। जो मसाले होते हैं, जो और दाने होते हैं, उनको पाउडर की फॉर्म में ये यहाँ पर जो ऐसी मिल्स होती हैं वो क्रश करके अपने आपके सामने रख देती हैं। तो घराट और वाटर मिल्स आपको हर जगह देखने को मिलेंगी, चाहे कोई नदी है या फिर कोई आर्टिफिशियल नदी बनाई है जो खुद से जो मैन मेड नदियां हैं, तो वहाँ पर भी आपको ऐसे घराट और वाटर मिल्स देखने को मिलेंगे जहाँ पर पानी के फ्लो के साथ ही जो है एक टरबाइन लगा दी जाती है। वो टरबाइन जब घूमती है पानी के फ्लो के साथ तो फिर नीचे एक चक्की लगाई होती है, फिर वो चक्की घूमती है, फिर चक्की से आपने जो भी चीज़ पीसनी है वो पीसी जाती है। ये बिल्कुल धीरे धीरे काम करती है। तो कहा जाता है कि इसका जो टेस्ट होता है वो भी काफ़ी बढ़िया निकल कर आता है जब धीरे धीरे चक्की किसी चीज़ को पीसती है। तो तो इस चीज़, इस तरीके के काम भी हम जो है डेवलप कर सकते हैं दोबारा, इससे भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेगी और इको फ्रेंडली काम रहेगा और सस्टेनेबल एक्टिविटीज़ जो है उसको बढ़ावा मिलेगा। और ऐसी घराट, ऐसे वाटर मिल बहुत हज़ारों की तादाद पर हैं, लेकिन उनको यूज़ नहीं किया जा रहा, बंद पड़ी हैं। उनको अपग्रेड करो, उनको दोबारा से जो है पावर जनरेटिंग यूनिट्स में आप कन्वर्ट कर सकते हो, तो काफ़ी फ़ायदा जो है हो सकता है आने वाले आने वाले समय में। और कोशिश यहाँ पर यही की जा रही है कि उनकी आवाज़ें सुनो जो माउंटेन्स कह रही हैं, उनको डिस्टर्ब मत करो, उनका जो लोकेशन है, जो वहाँ के जंगल है, उनको छोड़ दो उनके हाल पर। ऐसी एक्टिविटीज़ कहीं और करो, अगर करनी है तो स्मॉल स्केल के लेवल पर करो, जिससे कि जो माउंटेन्स है, जो पानी का लेवल का फ्लो है, वो डिस्टर्ब ना हो। तो चलिए अभी बात करते हैं फ्रंट पेज न्यूज़ की। तो फ्रंट पेज में जो सबसे पहली न्यूज़ निकल कर आ रही है, बात कर रहे हैं कि जो बुजुर्ग लोग हैं वहाँ पर जो है वैक्सीन के बाद कुछ सिम्टम्स जो है ज़्यादा नज़र आने जो है देखने को मिल रहे हैं, अगर उनका कंपेयर करते हैं हम यंग के साथ। तो एक स्टडी निकल कर आई है, 66 परसेंट लोग जो यहाँ पर जिन जिन्होंने इंजेक्शन लिया है, वैक्सीन ली है, थोड़ी बहुत जो है रिएक्शन वहाँ पर देखने को मिली है उनकी बॉडी को, थोड़े सिम्टम्स देखने को मिले हैं। तो जो एडल्टली हैं जिनको अभी वैक्सीन मिले हैं, खासतौर पे जिनकी एज जो है।
सिक्सटी या सिक्सटी से अबव है तो वहाँ पर कुछ माइल्ड रिएक्शंस के जो है केसेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले हैं। अगर कंपेयर करते हैं बीस से चालीस साल के एज ग्रुप के बंदों के अगर साथ कंपेयर करें, ओके। इसके अलावा बात कर रहे हैं अभी आने वाले समय में और भी जो है बड़े पैमाने पर जो वैक्सीनेशन ड्राइव शुरू की जाएगी। तो ये जो वैक्सीनेशन ड्राइव जो फर्स्ट फेज चल रहा है सोलह जनवरी को शुरू हुआ था और अभी अभी तक जो है उनतीस दिन जो है हो चुके हैं इस ड्राइव को चलते हुए। और इसके अलावा बात करें कि महाराष्ट्र में महाराष्ट्र सरकार ने जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनको भी यहाँ पर अलाउ कर दिया है कि मुंबई में जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं अपने स्टाफ को जो है खुद से वो वैक्सीनेट कर सकेंगे आने वाले समय में, आने वाले जो हफ्ता है उसमें। तो ये सारा डाटा है कि बीएमसी ने अभी तक एक लाख लोगों को वैक्सीनेट कर दिया है। सोमवार से दूसरी डोज जो है उसकी भी जो यहाँ पर फेस है वो शुरू कर दी जाएगी। तो ये सारा का सारा डाटा है जहाँ पर कितने लोग जो है जो फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जिनको वैक्सीनेट किया गया है। तो जो दूसरी न्यूज़ निकल कर आ रही है फ्रंट पेज से, तो वहाँ पर बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने एक यहाँ पर एक पिटीशन के ऊपर एक दोबारा से यहाँ पर फैसला बोला है कि जो राइट टू प्रोटेस्ट है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी समय पर भी कहीं पर भी किसी जगह पर भी आप प्रोटेस्ट करना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर जो आम लोग हैं उनके जो राइट हैं वो भी हम नेगलेक्ट नहीं कर सकते, वो अफेक्ट होते हैं। अगर आप कहीं पर भी किसी जगह पर भी किसी समय पर भी आप स्ट्राइक करना शुरू कर देंगे या फिर प्रोटेस्ट करना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा से जो शाहीन बाग का वर्डिक्ट जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो दिया था उसको री एग्जामिन करने से मना कर दिया है और यहाँ पर कहा है कि जो पब्लिक रोड्स हैं उनको आप ब्लॉक नहीं कर सकते हो प्रोटेस्ट के चलते। ओके, तो आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये वर्डिक्ट अब कब निकल कर आया है, जब एक साइड पर जो फार्म यूनियंस हैं वो भी प्रोटेस्ट कर रही हैं, अपोज कर रही हैं जो फार्म लॉ सरकार के द्वारा बनाए गए हैं, तो दिल्ली बॉर्डर पर वो भी नवंबर महीने से यहाँ पर बैठे हैं। तो उस एरिया के जो रेजिडेंट्स हैं, उस एरियाज में जो यहाँ पर जो लोग रहते हैं, तो उसके आसपास भी बहुत सारे यहाँ पर बैरिकेड्स हैं, रिस्ट्रिक्शन लगाई हो चुकी हैं, जिसकी वजह से जो आम लोग हैं उनका जो मूवमेंट है, जो लिवलीहुड है, वो भी अफेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर जो शाहीन बाग के केस में जिन्होंने वर्डिक्ट दिया, तो यहाँ पर संजय किशन कौल, जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस कृष्ण मुरारी, तो ये तीन बेंच का यहाँ पर जजेस का बेंच था जहाँ पर यह फैसला दिया गया कि उन्होंने कहा कि अगर आप पब्लिक प्लेसेस पे प्रोटेस्ट करना चाहते हो तो कुछ समय तक आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप उसको कंटिन्यू ऑक्यूपाई करके बैठ जाओगे तो वो सही नहीं है। तो उन्होंने जो रिव्यू पिटीशन डाली गई थी कनीज़ फातिमा के कनीज़ फातिमा के द्वारा, तो उसको अभी रिजेक्ट कर दिया है, डिसमिस कर दिया है। तो जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज है। तो यहाँ पर जो जे एंड के राज्य है उसको जो स्टेटहुड का दर्जा है वो भी जो है दिया जाएगा, लेकिन जब जब जो ये जे एंड के राज्य है अपने ट्रैक पर वापस आ जाएगा, जिस सिचुएशन का यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट चाह रही है कि उस सिचुएशन तक अगर नॉर्मलाइज दोबारा से हो जाती है, लगेगा कि हाँ भी अब इसको जे एंड के यूटी को अब कन्वर्ट कर दिया जाए स्टेटहुड में, तो तब उसको कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर अमित शाह जो कि हमारे यूनियन होम मिनिस्टर हैं, शनिवार को उन्होंने यहाँ पर बात कही।
पार्लियामेंट में कि तीन फैमिलीज़ के द्वारा जम्मू कश्मीर राज्य को हाईजैक कर लिया गया था। तो अभी हम चाह रहे हैं कि दोबारा वो अपने ट्रैक पर वापस आए। जब वो ट्रैक पर वापस आएगा तो उसको राज्य का दर्जा मिल जाएगा। तो अभी एक अमेंडमेंट की गई है जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में। तो वहाँ पर एक वॉइस वोट के ज़रिए जो है इस अमेंडमेंट को मंजूरी दे दी गई है। तो ये अमेंडमेंट क्या है? तो यहाँ पर जो जे एंड के कैडर के जो आईएएस और आईपीएस ऑफिसर होंगे, अब उनको मर्ज कर दिया गया है A G M U T cadre के साथ। तो ये जो कैडर होता है, ये यूनियन टेरिटरी का कैडर होता है, क्योंकि जे एंड के अभी यूटी है तो इनका कैडर अभी भी राज्य वाला ही चल रहा था। तो अभी इनको यूटी वाले कैडर में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ए जी एम यू टी का मतलब होता है Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram, union territory cadre. तो इसी कैडर में जो है अभी जो जे एंड के जो I S I P S officer होंगे, इसी कैडर के तहत जो है वो अभी काम करेंगे। तो अगर बाकी राज्यों की बात करें तो राज्यों के कैडर अलग निकल कर आते हैं। ओके, राजस्थान का अलग कैडर होगा, उत्तर प्रदेश का अलग कैडर होगा, जो राज्य हैं, लेकिन जो यूटीज हैं उनका एक ही कैडर होगा। ओके, तो इसके रिगार्डिंग अभी मर्ज कर दिया गया है, तो अमेंडमेंट कर दी गई है जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में। तो ये कब बना था एक्ट, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइए। तो अभी इस और मैप देखिए, ये है हमारा जम्मू कश्मीर राज्य, लेकिन आपने बचपन में पढ़ा होगा तो ये ऐसा राज्य दिखता है, लेकिन ऐसा राज्य हमारे पास है नहीं है। जो जम्मू कश्मीर का जो बेसिकली एरिया हमारे, हमारे पास है, तो ये जो जम्मू कश्मीर आप देख रहे हो ये यूटी है, ये वाला एरिया हमारे पास है, और दूसरा लद्दाख का ये वाला एरिया हमारे पास है, जितना जितना कि यहाँ पर कलर्ड है। इसके अलावा जो ये दूसरा कलर आप यहाँ पर देखोगे, सारा का सारा एरिया पाकिस्तान के पास है। ये पाकिस्तान ऑक्यूपाई कर चुका है 1947 में। ओके, जब अक्टूबर के महीने यहाँ पर जो पाकिस्तान की आर्मी के द्वारा जिन लोगों को, जिन टेररिस्टों को यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड की गई थी, उनके द्वारा यहाँ पर पूरा इतना ज़्यादा जो एरिया है ये हाईजैक ये कर चुके हैं। तो उस समय महाराजा हरि सिंह का यहाँ पर राज था, तो उस समय ये जे एंड के भारत का हिस्सा भी नहीं था। तो जे एंड के जब ये चीज़ यहाँ पर अटैक किया गया तो तब जाकर महाराजा हरि सिंह पंडित नेहरू से मिले, तो उस समय इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन साइन हुआ और पूरा कंट्रोल जम्मू और कश्मीर का जो था भारत सरकार के पास चला गया, खासतौर पे जो कम्युनिकेशन का है और इसका जो डिफेंस कंट्रोल का जो कंट्रोल है। तो ये वाला एरिया, ये अक्साई चेन है, यहाँ पर जो चाइना है वो कब्जा जमा कर बैठा है। तो यहीं पर यहाँ पर पेगोंग सो लेक पड़ती है, जहाँ पर चाइना अभी बढ़कर बैठा हुआ है लद्दाख में और नया बॉर्डर जो है फिंगर एट वाली एरिया में क्लेम कर रहा है। हालाँकि अभी डिसएंगेजमेंट प्लान जो है शुरू हो चुके हैं, सेनाएँ हटाई जा रही हैं दोनों तौर, दोनों तरफ से। तो ये सारा का सारा एरिया चाइना के कब्जे में है। और जो येलो कलर में जो ये वाला एरिया है, वहाँ पर क्या हो रहा है, वहाँ पर ये एरिया पहले पाकिस्तान के पास था और बाद में इसने गिफ्ट कर दिया चाइना को। ओके, तो ये वाला एरिया भी चाइना के पास है। तो हमारे पास सिर्फ ये वाला एरिया है जिसको हमारा इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है, और इसको हम पीओके बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर।
तो आगे जो न्यूज़ है, ये है टाइम सिटी वाले पेज से। तो यहाँ पर एक बंदा जख्मी हुआ है, तीन लोग मिस हो गए हैं। इंजन रूम में आग लग गई थी। एक ऑफशोर वेसल है, ये वाला आप ऑफशोर वेसल आप देख सकते हो जहाँ पर आग लगी। तो ये जो छोटे छोटे व्हीकल्स हैं, ये इंडियन कोस्ट गार्ड के हैं, जो इंडिया की जो कोस्टल लाइन है उसकी रक्षा करते हैं। ओके, तो ये अभी यहाँ पर आग बुझा रहे हैं। तो यहाँ पर जो एक इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोटेक्निकल ऑफिसर है, तो जिनको काफ़ी जो है यहाँ पर आगजनी उनको देखने को मिली है, तो उनको एयरलिफ्ट किया गया है जुहू बेस में, तो वहाँ पर हॉस्पिटल में उनको एडमिट करवाया गया है। तो इंजन रूम में फायर आया, तो उसके चलते ये सब कुछ हुआ यहाँ पर। तो जो कंपनी है, जो नाम था इस वेसल का वो था ग्रेट शिप रोहिणी। तो बॉम्बे हाई में, बॉम्बे हाई वाला एक एरिया पड़ता है, तो वहाँ पर ये इंसिडेंट हुआ है। और बात करें मुंबई का जो किनारा है उससे 170 किलोमीटर दूर ये इंसिडेंट हुआ है। तो वहाँ पर जाकर जब कोस्ट गार्ड ने ये यहाँ पर मैसेज अलर्ट का रिसीव किया, तो तभी ये वहाँ पर पहुँच गए सुरक्षा प्रदान करने के लिए। तो जिस वेसल में आग लगी है ये एक प्राइवेट वेसल है, ओके, तो किसी प्राइवेट कंपनी है उसका वेसल है, इंडियन कंपनी है उसका वेसल है। तो जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ये कब बनाई गई, इसकी फॉर्मेशन कब हुई, इसके बारे में आप जो कमेंट बॉक्स में बताइए। जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो निकल कर आ, निकल कर आ रही है टाइम सिटी वाले पेज से। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि कॉस्ट बढ़ता जा रहा है, जो फिशिंग कैच है वो कम कम होता जा रहा है महाराष्ट्र में। तो देखिए ऐसे ट्रॉलर होते हैं जो समुद्र में जाते हैं, तो गहरे समुद्र में जाकर वो मच्छियाँ पकड़ते हैं, वो लेकर आते हैं। तो लेकिन पिछले काफ़ी समय से महाराष्ट्र स्टेट में से जो फिश प्रोड्यूशन फिश प्रोडक्शन निकल कर आती है तो वो बहुत कम हो रही है। तो यहाँ पर कुछ रीज़न यहाँ पर बता रहे हैं। तो सबसे पहली रीज़न को डीजल फैक्टर की बात कर रहे हैं कि 2500 से 3000 का लीटर जो है, जो मल्टी डे जो ट्रॉलर जो एक्टिविटीज़ होती हैं, तो 2500 से 3000 जो लीटर जो है फ्यूल लग जाता है। तो डीजल का प्राइस जो है वो भी क्रिटिकल होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा जो डीजल सब्सिडी मिलती है पेमेंट के तौर पर, तो ये भी जैसे चालीस करोड़ रुपये, चालीस करोड़ रुपए की बात करें तो 2017 से ये भी पेंडिंग थी, तो अभी रिसेंटली इसको क्लियर किया गया है। इसके अलावा जो महाराष्ट्र सरकार ने अभी सिर्फ 55 करोड़ की सब्सिडी दी है दो हज़ार अठारह उन्नीस, उन्नीस में फिशिंग सेक्टर में। लेकिन अगर बात करें गुजरात की तो उन्होंने 247 करोड़ की सब्सिडी दी है और कर्नाटका ने 243 करोड़ की जो है सब्सिडी दी है, ताकि जो कि फिश प्रोडक्शन में बढ़ोतरी लाई जा सके और जो ये हमारे ट्रॉलर्स को जो ऑपरेट करते हैं, जो फिशरमैन है, इनकी भी जो है आय है वो बढ़े आने वाले समय में। तो महाराष्ट्र सरकार के यहाँ पर एफर्ट यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, काफ़ी कंपैरिजन करें तो काफ़ी कम निकल कर आ रहे हैं। जो कैच है और जो यहाँ पर प्रोडक्शन है उस, उसकी एक्टिविटीज़ में कमी देखने को मिल रही है। जो महाराष्ट्र का शेयर है नेशनल फिश प्रोडक्शन में वो 13.8 परसेंट से 8 परसेंट तक गिर गया है। 13.8 परसेंट कब था? सन 2000 में, और सन 2018 में 18 साल बाद, 18 सालों बाद ये सिर्फ 8 परसेंट रह गया, मतलब काफ़ी कम हुआ है। तो बोट नंबर्स भी जो है काफ़ी बढ़ चुकी हैं। ऑपरेशनल जो ट्रॉल बोट्स हैं वो 4290 के आसपास है और जो ऑप्टिमम नंबर इनका जो अभी काम कर रहा है, ओके, तो एवरेज अगर निकाले तो two twenty seven hundred seventy eight number निकल कर आता है जो अभी काम कर रहे हैं, ओके। तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो है फिश प्रोडक्शन सेक्टर का महाराष्ट्र में। तो अभी मुझे बताइए कि पूरे भारत में सबसे पहला राज्य, नंबर वन राज्य कौन सा है जो सबसे ज़्यादा फ़िश प्रोड्यूस करता है, उसका नाम बताइए। दूसरा कौन सा है वो भी उसका नाम बताइए। जो तीसरा है उसका भी नाम बताइए। और कौन सी ऐसी फ़िश है, उस फ़िश का एक नाम है, उसके उसका नाम बताइए जो कि भारत सरकार के द्वारा, जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल उसके द्वारा बैन की हुई है कि आप उसको जो है आप नहीं पकड़ सकते हो, ठीक है, कुछ इकोसिस्टम एक्टिविटीज़ के चलते। तो उस फ़िश का नाम क्या है वो भी बताइए। और आगे जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो टाइम सिटी वाले पेज में पेज में से है। तो यहाँ पर बात करें जारी वर्क की, तो जारी एक तरह की एम्ब्रॉयडरी है, जैसे आप इमेज में देख सकते हो, ठीक है, एक कपड़ा लेकर जो है उसमें ताना ताना बना किया जाता है, मतलब किसी ना किसी तरीके का जो आर्ट है उसको शो किया जाता है। तो इसकी भी काफ़ी डिमांड रहती है। तो इसके भी काफ़ी सारे यूनिट्स जो हैं यहाँ पर बंद हो चुके हैं तो पेंडेमिक की वजह से। तो काम में मतलब जो स्ट्रेस है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। ये यूनिट जो है यहाँ पर ये भी चाह रहे हैं कि इनमें भी रिवाइवल हो इंडस्ट्री में। तो ये ध्यान रखिएगा, धारवी वाला जो एरिया है ये सबसे इंपॉर्टेंट है जारी वर्क के लिए। तो इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पहले पूछे जा चुके हैं, तो अभी पूछा जा सकता है आने वाले समय में। तो जारी वर्क जो है वो कहाँ पर, इसका एम्ब्रॉयडरी का काम कहाँ पर होता है, धारावी में। तो ये इंडस्ट्री बहुत पुरानी इंडस्ट्री है, तो काफ़ी अहम जो है यहाँ पर कंट्रीब्यूट करती है इकॉनमी में। तो ये जो आप पिक्चर देख सकते हो कि मतलब जो जनसंख्या होती थी किस समय में जो काम करते थे लोग वो बहुत कम रह गए हैं। तो ऐसे इस तरीके से जो है काम एम्ब्रॉयडरी का चल रहा है धारावी में। तो रीज़न यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि जो यहाँ पर ये एक तरह की स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है, अभी पेंडेमिक के बाद जो यहाँ पर जो कॉस्ट है वो बढ़ रही है, क्योंकि पैसा सबको चाहिए, लेकिन उस कॉस्ट पे कोई चीज़ खरीदने को राज़ी नहीं है। अगर हम कम कॉस्ट पे चीज़ देते हैं तो फिर खर्चा पूरा नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से अफेक्ट हो जा रहा है कि जो यहाँ पर खर्च, जो आर्टिसन को जो पेमेंट करनी है वो नहीं बन पा रही है। तो मतलब कि जिस तरीके से सर्वाइवल होता था पुराने समय में वो चीज़ अभी जो है नहीं हो पा रही है। तो लॉकडाउन की वजह से अभी वो रेंट भी नहीं दे पा रहे हैं। ओके, जो जहाँ पर अगर मुंबई में रहना है तो वहाँ पर रहने का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा है। तो ज़्यादातर वर्कर्स जो है वो गांव वाले एरिया से निकल कर आते हैं। तो बहुत सारे वर्कर्स ऐसे भी हैं कि जो अभी वापस ही नहीं आए। तो ये वाला पूरा का पूरा सिनेरियो है। तो मतलब आ, सही नहीं, सही दिशा की ओर जो है सिनेरियो नहीं बढ़ रहा है। तो आगे जो न्यूज़ है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, टाइम्स नेशन वाले पेज में से निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर इसरो और मैप माई इंडिया, तो यहाँ पर एक एग्रीमेंट दोनों ने साइन किया है। तो यहाँ पर एक कंपटीशन देंगे गूगल मैप्स को। ओके, तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और देसी navigation solution provider map my India, इन दोनों के दोनों ने यहाँ पर हाथ मिलाए हैं कि आने वाले समय में जो है इंडिजीनियस सैटेलाइट बेस्ड जो मैपिंग सर्विस है वो प्रोवाइड करेंगे हमारे लोगों को। तो यहाँ पर बात की हुई जो बात की है इनके जो यहाँ पर जो सीईओ है, जो को फाउंडर है राकेश वर्मा, तो सॉरी सीएमडी है जो मैप माई इंडिया के और जो को फाउंडर राकेश वर्मा सॉरी, तो उन्होंने यहाँ पर बात कही है कि एग्रीमेंट जो है जो साइन हुआ है इसरो के साथ, जो कंज्यूमर को जो है एक अच्छा इंडिजिनस मैपिंग सर्विस जो है प्रोवाइड करेगा विद सैटेलाइट इमेजरी, और यहाँ पर एक पावरफुल अल्टरनेटिव प्रोडक्ट के तौर पर हम इसको पेश करेंगे भारत में, और जो एक ही और जो कंपनी है जिसको हम गूगल गूगल मैप्स बोल रहे हैं तो इनकी जो मोनोपोली है मतलब यही राज कर रहे हैं तो इनको हम टक्कर देंगे। तो इनकी मोनोपोली हम खत्म करेंगे आने वाले समय में। और जो भारत सरकार का इनिशिएटिव है, आत्मनिर्भर भारत ड्राइव, इसके अंतर्गत जो हम यहाँ पर काम करने की कोशिश करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ओके, जो मैप माई इंडिया तो ये कौन सी कंपनी से बिलोंग करते हैं, देसी नेविगेशन सॉल्यूशंस, तो इसके रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आ सकता है। तो नेक्स्ट जो न्यूज़ है, वो भी सेम सेम पेज से है, टाइम्स नेशन। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश की एक लड़की है जिन्होंने नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया है और ओलंपिक्स में जाने की इनको जो है यहाँ पर एक टिकट मिल चुकी है। तो प्रियंका गोस्वामी इनका नाम है, नाम याद रखिएगा। तो 20 किलोमीटर वॉक, ओके, तो इसके चलते यहाँ पर जो है इन्होंने यहाँ पर नेशनल रिकॉर्ड जो है कायम किया है। At the eighth open national and fourth international race walking championship in Ranchi. तो यहाँ पर इनकी जो टाइमिंग थी वो थी एक घंटा अट्ठाईस मिनट पैंतालीस सेकंड। तो इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है भावना जाट का, पहले एक मिनट उनतीस सेकंड, उनतीस मिनट और चौवन सेकंड का ये रिकॉर्ड था लास्ट ईयर। तो अभी इनको यहाँ पर टिकट मिल चुकी है टोक्यो ओलंपिक्स के लिए। तो इसी साल इसको रीशेड्यूल किया गया है। ओलंपिक गेम्स जो है टोक्यो में होगी अभी। और इसके अलावा 2022 का जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप है जो कि ओरेगन में होगा, तो उसके लिए आप, उसके लिए भी यहाँ पर जो है ये अभी एलिजिबल हो चुकी है। तो कौन से इवेंट के तहत इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड कायम किया है? वॉक इवेंट है, ओके, वॉक चलने का इवेंट है ये। सो आगे न्यूज़ है टाइम्स ग्लोबल की ओर से। तो यहाँ पर जो ड्रागी हैं, इनका पूरा नाम है मैरियो ड्रागी, तो इन्होंने जो है as a prime minister of Italy शपथ ले ली है। तो नए प्रधानमंत्री हैं इटली के, तो काफ़ी जो है इनको शह दिया जाता है कि जो यूरो करेंसी है इसको सेव करने में काफ़ी अहम रोल अदा किया है इन्होंने। तो अभी वक्त है शीशे के सामने जाने का, तो ये तीन वर्ड्स है, इनको पढ़िए और इनकी रेपिटेशन कीजिए और इनको बार बार जो है रिपीट कीजिए ताकि कि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि किस वर्ड का क्या मतलब निकल कर आता है। तो वीडियो को पॉज कीजिए और इस, इनको अच्छे से पढ़िए। तो अभी बात करते हैं इकोनॉमिक कंसेप्ट के बारे में। तो आज का जो कंसेप्ट है वो है अमोर्टाइजेशन। अमोर्टाइजेशन का मतलब होता है जब हम लोन की पेमेंट करते हैं इंस्टॉलमेंट में, तो इसमें जब आप इंस्टॉलमेंट देते हो, जो भी पीरियड तय होता है कि एक साल का लोन है, दो साल का, तो उसमें जितनी भी इंस्टॉलमेंट देते हो प्लस उस इंस्टॉलमेंट में उसका इंटरेस्ट भी जुड़ा होता है, तो इसको हम बोलते हैं अमोर्टाइजेशन। तो इस मैप को आइडेंटिफाई कीजिए, कौन सा मैप है। जो कल का जो मैप था उसका आंसर है वेस्ट बंगाल। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।